आज हम बनाएं मूंग दाल कशोड़ी बहुत ही टेस्टी एकदम फुली फुली मूंग दाल कशोड़ी बनकर तयार हुई हमारी बहुत ही टेस्टी एकदम करारी सी बनकर तयार हुई हमारी मूंग दाल कशोड़ी यह देखें इसके स्टफिंग भी बहुत अच्छी हुए 2 कप मैदा मतलब होता है 1,5 गंटे के लिए यहां निए बिगो कर रखेंगे एक चमच मोटा कुटा धनिया एक चमच लिए मोटी कुटी सौफ जीरा लेंगे हाफ टेबल स्पून लाल मिर्च का पॉटर लेंगे हाफ टेबल स्पून धनिय का पॉटर लिया है हमने आमचूर पॉटर लेंगे रस्बूरी मेथी लेंगे बेशन लिया है वन टेबल इसपून नमक लेंगे साथ के नुसार घी लिया है हमने स्टेबल इसपून सबसे पहले हम दाल को मिक्सी के जार में डाल कर ग्राइंड करना है दाल हमारी ग्रैंड हो चुकी है बिल्कुल दर दर इसे इस तरह देखें बिल्कुल यह दर दर इसी दाल हमने ग्रैंड की है सबसे बहले हम इसका कशोड़ी का डो लगा कर त्यार कर लेते हैं इसमें डालेंगे नमक और घी को हमने मेल्ट करके लिया है अच्छी तरह इसको मिक्स करेंगे गी को इस तरह मुठी बान कर देखेंगे हार तरफ से यहां यह बंद रही है इसका मतलब मौईनिस में ठीक लगा है अब तो थोड़ा पानी डालेंगे हार से छिड़क कर और इसका डोलवाएंगे बहुत यसी तरह हमें इसको मल कर तयार कर लिया है डोपर देहेश दम बड़ी असा डो तयार हुआ हमारा इसको रखेंगे एक बॉल में उपर से इस पर रखेंगे गीला कपड़ा नाकि यह उपर की तैस सूखे नहीं और हमारा डो भी दम सॉफ्ट बना रहे है कचोरी की स्टफिंग बना लेते हैं इसमें लिया हमें दो टेबली स्पून ऑइल इसमें डालेंगे दो पिंचींग मोटा कोटा धनिया डाल देंगे वन टेबली स्पून सॉफ डालेंगे जीरा डाल देंगे और इनको एक से दो मिनट डोफलेंपे बूनेंगे रागेश में एक अच्छे खुछ गुआने तक बून लेंगे इसमें डाल देंगे लाल मिश का पाड़र धनिया का पाड़र आम चूर पाड़र आम चूर पाड़र की जगा चाट मसाला भी जाल सकते हैं तसूरी में थी गजुआ इसलिए मिशस करने की बार इसलिए मुंग मुंग डाल को अची तरह बूनेंगे अगर आंधर का मुषटर हैee इतना भूनेंगे हम इसको कि देखें मूह दाल का जो मॉश्चर का बिल्कुल ड्राय हो चुका है का चौड़ी का मसाला बिल्कुल बनकर तयार हो गया है जो इसके अंदर की स्टफिंग है इसको हलका सा ठंडा करेंगे और यह मसाले को थोला सा हाथ में लेंगे इस तरह से एक डो को देख लेते हैं डो अच्छी तरह से हमारा ब्लकुल सॉफ्ट है देगे कितना सॉफ्ट डो है इसको एक दो बार इस तरह मल लेंगे और जितनी बड़ी हमने कचौड़ी बनानी है उससाब से इसमें से इस तरह पेड़े निकाल लेंगे सबी पेड़े हम इस तरह निकाल लेंगे ताकि हमारी जो भी पेड़े हैं बेलकुल बराबर बराबर बनें के सबी पेड़े बनाकर हमें तैयार कर लें इन दौनों का साइज का फर्क देखे इस टफिंग का और इसका डो का डो डबल है वह उसके मुकाबले एक पिड़ा लेंगे इस तरह हाथ से दबाएंगे और अगूठी की मदद से इसकी किनारे पतले करते हुए हम इसको बाह करेंगे बीच में से थोड़ा हम मोटा रखेंगे इसको इस तरह अपने हाथ पे रखेंगे और इसे हमने स्टफिंग की बाल बनाई है इसको हलका सा क्रश कर देंगे अंदर ताकि हमें पैलाने में असानी हो असब तरह से इस तरह सील करेंगे हम उठे रंगली के बीच में दबाते हुए ताकि हमारी जो इस्टफिंगे बहर न आए यह जो हल्की सी चोज बन गए इसको इसी तरह दबा देंगे हटेली अडल्ट मदश से इसको फैलाएंगे दाल को बिलकुल इसी तरह बनाएंगे ताकि हमारी जो दाल अच्छी तरह सब पैल जाए सब तरह दैखें ओनाएंगे और इस तरह हम चकले पे अपने बोर्ट पर किसी भर भी स्थाना कर बना सकते हैं उंगली की मदश से साइड है इसको बढ़ी करेंगे यह देखें बीच में से हमने मोटा ही रखना है और बस इसको नीचे रखेंगे और इस तरह हतेली मदश से हम बढ़ाएंगे तक हमारी जो स सब तरह इसको हम बेल कर बढ़ा कर सकते हैं लेकिन मुझे लगता है कि हाथ से बहुत अच्छी हो जाती है हतेली की मदश से इसी तरह हम सब बना कर रख लेंगे जितनी हमें फ्राइक कर नियों से बना कर रख लेंगे पहले और हलका सा एकाटे का डो डाल कर देखेंगे देखें बिलकुल धीरे धीरे उपर आ रहा है कि मुस्त तरफ से हमें फोल्ड घया है वह फोल्ड वाला है साम नीची की तरफ करके डालेंगे और जितने इसमें आजेंगे हम इतनी ही डानेंगे ओवन नहीं भरेंगे इसके अंदर और इनको बिल्कुल टस्ट नहीं करेंगे जब तक यह खुछ से फूल के उपर नहीं आ जाती है और फ्लेम को बिल्कुल हम लो ही रखेंगे बस एक चमच की मदद से इस तरह थोड़ा सा जाएंगे जब देखें बिल्कुल उपर आ चुकी है फूल कर देंगे अब दूसरी साइट से इनको बिल्कुल अरांब से हम फ्राइब करेंगे फूल ने तक यह देखें कितना अच्छा कलरा एक दम घोल्डन घोल्डन अब फूल भी ऐसे गहें बैलोन गीता है बिल्कुल कि आल को कि अइधान भी उपस्तानाइब कृली फूली फूली आहीं हमारी कशौड़ी बनकर तयार हूंए उक दम फूल्य कशौडिया बनी है यह दम घोल्कुल घालन की तरह एक बार जरूर ट्राइब करें मुंपड बाल कशौड़ी बहुत इत जिंत तक रक्तर कहा सकते ह ये ऐसे ही करारी बनी रहेंगी